अगर दोस्तों बात करें यहाँ पर भर्ती की, दोस्तों सोल्जर GD, उसके बाद soldier tradesman, soldier musician, soldier clerk के पदों पर वैकेंसी देखने को मिल रही है, जहाँ पर आपको एज लिमिट उम्र सीमा क्या रखी गई है, साढ़े सत्तारह से इक्कीस साल GD के लिए, बाकी सभी पोस्टों के लिए साढ़े सत्तारह से तेईस साल एज रखी गई है। बात करते हैं अगर दोस्तों यहाँ पर क्वालिफिकेशन की, तो क्वालिफिकेशन देख लेते हैं। GD के लिए दोस्तों टेंथ पास मांगा गया है, पैंतालीस परसेंट से आपने टेंथ पास की होनी चाहिए और हर एक सब्जेक्ट में आपके तैंतीस परसेंट मार्क्स होने चाहिए, तब दोस्तों आप टेंथ दोस्तों अगर आपने की है ऐसी तो दोस्तों GD के लिए आप आवेदन कर पाएंगे। इसके बाद Tradesman के लिए सिंपली अगर आपने टेंथ तैंतीस परसेंट मार्क्स के साथ पास की है तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं। इसके साथ में सोल्जर musician के लिए भी सिंपली टेंथ पास की है तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं। Clerk के लिए दोस्तों यहाँ पर बारहवीं पास मांगा गया है, टोटल साठ परसेंट मार्क्स के साथ बारहवीं आपने पास की होनी चाहिए। प्रत्येक विषय में आपके पचास प्रतिशत मार्क्स होने चाहिए। कक्षा बारहवीं में आपने इंग्लिश के साथ मैथ या अकाउंट लिया होना चाहिए, उसे भी आपने टोटल पचास परसेंट मार्क्स के साथ पास किया होना चाहिए, तभी आप इसके लिए एलिजिबल हैं। हाइट की बात करते हैं, अगर आप इस भर्ती में जा रहे हैं तो हाइट यहाँ पर दोस्तों अगर आप सिक्किम, नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, इसके बाद त्रिपुरा, मिजोरम, इसके बाद दोस्तों मेघालय, आसाम, पश्चिम बंगाल और पहाड़ी इलाके से बिलोंग करते हैं तो आपकी हाइट 160 सेंटीमीटर मांगी गई है। अगर आप कर्नाटक, केरल, आंध्र प्रदेश, गोंडा, पुडुचेरी, तमिलनाडु से बिलोंग करते हैं तो आपकी हाइट एक सौ छियासठ मांगी गई है। अगर आप जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, पंजाब के पहाड़ी क्षेत्र और यहाँ पर दोस्तों हिमाचल प्रदेश, पंजाब के दक्षिणी और पश्चिमी क्षेत्र और अंतर्जातीय सीमा एवं मुकेरिया से, होशियारपुर से बिलोंग, चंडीगढ़ से बिलोंग करते हैं, या दोस्तों चंडीगढ़ के उत्तरी एवं पूर्वी भाग से बिलोंग करते हैं तो गढ़वाल से और कुमायूं से बिलोंग करते हैं तो आपकी हाइट एक सौ तिरसठ सेंटीमीटर रखी गई है। अगर दोस्तों बात करते हैं गुजरात, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र, दादर नागर हवेली और इसके बाद दोस्तों दामन दीव से बिलोंग करते हैं तो एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर हाइट रखी गई है। पूर्वी उत्तर प्रदेश, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल, बिहार और उत्तराखंड से बिलोंग करते हैं तो एक सौ उनहत्तर सेंटीमीटर हाइट रखी गई है। अगर आप दोस्तों राजस्थान, पश्चिम उत्तर प्रदेश, इसके बाद दोस्तों यहाँ पर मेरठ और आगरा, ठीक है, उत्तर प्रदेश में मेरठ और आगरा मंडल, ठीक है, ये सॉरी आगरा के बाद ये क्या लिखा गया है इसको मैं दोस्तों यहाँ पर Notification साफ तौर पे नहीं दिख रहा है तो नहीं बता पाऊंगा। या मेरठ और आगरा, इसके बाद हरियाणा, दिल्ली, पंजाब और चंडीगढ़ के कैंडिडेट के लिए 170 सेंटीमीटर हाइट रखी गई है। वेट दोस्तों 50 किलोग्राम लगभग सभी का है। ओनली अगर आप जम्मू एंड कश्मीर और दोस्तों सिक्किम, नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, मेघालय से बिलोंग करते हैं, ठीक है, या पहाड़ी क्षेत्रों से बिलोंग करते हैं तो आपकी हाइट दोस्तों आपका वजन 48 किलोग्राम रखा गया है। चेस्ट दोस्तों सभी का 77 सेंटीमीटर रखा गया है, फुलाने पे 5 सेंटीमीटर बढ़ना चाहिए। बात करते हैं दोस्तों ये भर्ती कहाँ से कब से चालू होने वाली है। दोस्तों भर्ती निकल के आ रही है राजपूत राइफल्स यूनिट हेडक्वार्टर की कोटे की भर्ती है, जो कि दोस्तों 14 अक्टूबर से लेकर 24 अक्टूबर तक चलने वाली है। 14 अक्टूबर को दोस्तों जो भर्ती होगी उसके अंदर GD और Tradesman की भर्ती होगी, ठीक है। और इसके अंदर दोस्तों अगर बात करते हैं दोस्तों इस भर्ती के तो यहाँ पर दोस्तों जो 14 अक्टूबर को भर्ती होगी GD के लिए दोस्तों राजपूत राइफल्स की लागू जातियाँ ही इसमें जा सकती हैं और Tradesman के लिए दोस्तों भारत की समस्त जातियाँ जा सकती हैं। 15 अक्टूबर को दोस्तों जो 14 अक्टूबर की भर्ती में जो उम्मीदवार चयन हुए हैं उनके दस्तावेजों की दोस्तों यहाँ पर चेकिंग होगी। सोलह अक्टूबर को दोस्तों GD और Tradesman के पदों पर भर्ती होगी। यहाँ पर भी दोस्तों सेम दोस्तों GD के लिए दोस्तों जो राजपूत राइफल्स की लागू जातियाँ हैं और Tradesman के लिए भारत की समस्त जातियाँ, ये सभी के लिए है। और पंद्रह अक्टूबर को भी दोस्तों यहाँ पर GD और Tradesman की भर्ती होगी। 19 अक्टूबर को यहाँ पर GD और इसके बाद दोस्तों जो 19 अक्टूबर को है दोस्तों 18 अक्टूबर को जो चयन हुए हैं उनके दोस्तों यहाँ पर दस्तावेज चेक होंगे। और उसके बाद 21 अक्टूबर को भर्ती होगी दोस्तों, यहाँ पर GD और Tradesman के पदों पर भर्ती होने वाली है। और दोस्तों यहाँ पर 22 अक्टूबर को दोस्तों उनका जो चयन हुए हैं उनका दोस्तों योग्य यहाँ पर दस्तावेजों की चेकिंग होगी। और दोस्तों तेईस अक्टूबर को दोस्तों यहाँ पर Clerk की भर्ती होने वाली है, ठीक है। इसके अंदर दोस्तों जो जा पाएगा भारत की समस्त जातियाँ जा पाएंगी, ठीक है, भारत की समस्त जातियाँ जा पाएंगी। इसके बाद तेईस अक्टूबर को दोस्तों Tradesman musician की भी भर्ती होगी, इसके अंदर भी भारत की समस्त जातियाँ जा पाएंगी। और चौबीस अक्टूबर को दोस्तों तेईस अप्रैल को जो भी Clerk के पदों पे चयन हुए हैं उनका दस्तावेज चेक होगा। अब बता देते हैं दोस्तों कौन सी भर्ती क्या है। जो चौदह अक्टूबर को भर्ती है वो दोस्तों हरियाणा के लिए है। सोलह अक्टूबर को जो भर्ती है वो उत्तर प्रदेश के लिए है। दो आगे दोस्तों जो अट्ठारह अक्टूबर सत्तारह अक्टूबर को जो दोस्तों वो होगा वो मतलब दस्तावेजों की चेकिंग होगी। अट्ठारह अक्टूबर को राजस्थान की भर्ती है। इक्कीस अक्टूबर को, जी हाँ दोस्तों इक्कीस अक्टूबर को किन की भर्ती होने वाली है? इक्कीस अक्टूबर को दोस्तों जो GD की भर्ती होगी उसके अंदर मध्य प्रदेश, पंजाब और गुजरात के जाएंगे। Tradesman की जो भर्ती होगी उसके अंदर मध्य प्रदेश, पंजाब, गुजरात, गुजरात और भारत के अन्य समस्त राज्य। और 21 अक्टूबर को जो दोस्तों Tradesman की भर्ती होगी इसके अंदर मध्य प्रदेश, पंजाब, गुजरात, भारत के अन्य समस्त राज्य, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, राजस्थान को छोड़कर इस भर्ती में जा पाएंगे। 22 अक्टूबर को जो भर्ती होगी इसके अंदर दोस्तों जो सोल्जर musician की भर्ती हो रही है दोस्तों ये इसमें इसके अंदर सभी राज्य के कैंडिडेट जा पाएंगे। और तेईस अक्टूबर को सैनिक Clerk के लिए भर्ती होगी, इसके अंदर भी दोस्तों सभी राज्य के कैंडिडेट जा पाएंगे। और दोस्तों बात करते हैं तेईस अक्टूबर को, और तेईस अक्टूबर को जो दोस्तों Tradesman musician की भर्ती होगी उसके अंदर भी सभी राज्य के कैंडिडेट जा पाएंगे। आप बात करते हैं दोस्तों यहाँ पर, जी हाँ दोस्तों चौदह से लेकर उन्नीस अक्टूबर तक जो भर्ती होने वाली है, चौदह से लेकर इक्कीस अक्टूबर तक जो भर्ती होने वाली है उस भर्ती के अंदर वही जा पाएगा जिसके पिता या भाई आर्मी में थे, मतलब दोस्तों रिलेशन वाले। अगर दोस्तों बात करते हैं सोल्जर musician की, ये खुली भर्ती है। सोल्जर musician एवं स्पोर्ट्स कोटा की जो भर्ती होने वाली है ये खुली भर्ती है, जिसको दोस्तों म्यूजिक बजाना आता है दोस्तों वो जा पाएगा, और जिसके पास दोस्तों खेल मतलब स्पोर्ट्स का सर्टिफिकेट है वो इस भर्ती में जा पाएगा। और दोस्तों Clerk की जो भर्ती है पूरे भारत के कैंडिडेट जा पाएंगे, परंतु यहाँ पर दोस्तों वही जा पाएगा जिस दोस्तों जिसके पिता या भाई दोस्तों राजपूत राइफल्स में मतलब सेवा में थे या हैं। और दोस्तों बात करते हैं और इसके बाद चौबीस अक्टूबर को यहाँ पर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। तो अगर दोस्तों आपको समझ नहीं आया है तो एक बार इस नोटिफिकेशन को आप खुद रीड कर लीजिएगा, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और वीडियो को पीछे करके भी देख सकते हैं। और सुबह दोस्तों यहाँ पर आपने पहुँचना है, ठीक है, कहाँ पर पहुँचना है, राजपूत राइफल्स दिल्ली छावनी टेन, सुबह पाँच बजे आपको यहाँ पर पहुँचना है भर्ती देने चौदह अक्टूबर को। तो दोस्तों बस आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई भर्ती के साथ, लेते हैं अलविदा, जय हिंद जय भारत।